प्रश्न एक, स्टार्टअप्स द्वारा प्रस्तावित अत्याधुनिक 5G उपयोग मामलों को लागू करने वाला विदिशा पहला भारतीय जिला बना। उत्तर विदिशा मध्य प्रदेश का एक आकांक्षी जिला स्टार्टअप्स द्वारा पेश किए गए अभिनव 5G उपयोग मामलों की जमीनी तैनाती के लिए भारत का पहला जिला बन गया है। प्रश्न दो, स्टार्टअप फर्म आईजी ड्रोन्स ने भारत का पहला 5G सक्षम ड्रोन विकसित किया। उत्तर tech startup firm IG drones के द्वारा भारत के पहले 5G सक्षम ड्रोन को विकसित किया है, जो वर्टिकल टेक और लैंडिंग में सक्षम है। प्रश्न तीन, युगांडा ने इबोला रोग के प्रकोप की समाप्ति की घोषणा की, WHO। उत्तर WHO द्वारा जारी बयान के अनुसार युगांडा ने 11 जनवरी 2023 को सूडान इबोला वायरस के कारण होने वाली इबोला बीमारी के प्रकोप की समाप्ति की घोषणा की। प्रश्न चार, वित्त वर्ष 24 में भारतीय अर्थव्यवस्था 6.6% की मजबूत दर से बढ़ेगी, विश्व बैंक। उत्तर विश्व बैंक ने 2023-24 FY24 में भारतीय अर्थव्यवस्था के 6.6% की मजबूत वृद्धि का अनुमान लगाया है, जो 2022-23 FY23 में अनुमानित 6.9% से कम है। प्रश्न पाँच, समुद्रयान मिशन के तहत भारत तीन लोगों को समुद्र तल से 6000 मीटर नीचे भेजेगा। उत्तर भारत समुद्रयान मिशन के तहत खनिज संसाधनों की खोज के लिए भारत तीन व्यक्तियों को समुद्र तल से 6000 मीटर नीचे भेजेगा। प्रश्न छह, एफपीवी श्रृंखला का अंतिम पोत आईसीजी जहाज कमला देवी कमीशन किया गया। उत्तर पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में fast patrol vessel FPV ICG जहाज कमला देवी को 12 जनवरी को कमीशन किया गया। प्रश्न सात, ऑनलाइन गेमिंग में भारत का पहला उत्कृष्टता केंद्र शिलांग में स्थापित किया जाएगा। उत्तर आईटी मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने 13 जनवरी 2023 को कहा कि भारत के सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क के माध्यम से digital India startup hub मार्च तक शिलांग में ऑनलाइन गेमिंग के लिए भारत का पहला उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करेगा। प्रश्न आठ, गंगासागर मेला 2023। उत्तर मकर संक्रांति मनाने के लिए 12 से 14 जनवरी के बीच आयोजित होने वाले वार्षिक गंगासागर मेले के लिए लाखों तीर्थयात्री पश्चिम बंगाल के सबसे दक्षिणी सिरे पर सागर द्वीप पर आना शुरू कर दिया है।
प्रश्न नौ, मध्य प्रदेश पर्यटन बोर्ड ने जीओपीआईओ के आठ देशों के चैप्टर के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। उत्तर मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड ने सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन में इंदौर के ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर के एमपी टूरिज्म पवेलियन में global organisation of people of Indian origin GOPIO के आठ देशों के चैप्टर के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए। प्रश्न दस, पूर्व केंद्रीय मंत्री शरद यादव का निधन। उत्तर पूर्व केंद्रीय मंत्री और राजद नेता शरद यादव का 12 जनवरी 2023 को निधन हो गया। 75 वर्षीय दिग्गज राजनेता गुरुग्राम के एक निजी अस्पताल फोर्टिन्स में अंतिम सांस लिया। इनका अंतिम संस्कार 14 जनवरी को मध्य प्रदेश के होशंगाबाद के बाबई तहसील स्थित उनके पैतृक गांव आखमऊ में किया जाएगा। प्रश्न 11, कॉग्निजेंट ने रवि कुमार एस को मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया। उत्तर 12 जनवरी 2023 को कॉग्निजेंट आईटी प्रमुख ने इन्फोसिस के पूर्व अध्यक्ष रवि कुमार एस को सीईओ और बोर्ड के सदस्य के रूप में नियुक्त करने की घोषणा की है, जिसे तत्काल प्रभाव से लागू कर दिया गया है। प्रश्न 12, भारतीय शांतिरक्षकों को अनुकरणीय सेवा के लिए संयुक्त राष्ट्र पदक से सम्मानित किया गया। उत्तर दक्षिण सूडान में संयुक्त राष्ट्र मिशन यूएनएमआईएसएस में सेवारत एक हजार से अधिक भारतीय शांति सैनिकों को एक पुरस्कार समारोह में प्रतिष्ठित संयुक्त राष्ट्र पदक से सम्मानित किया गया। प्रश्न तेरह, एफपीवी श्रृंखला का अंतिम पोत आईसीजी जहाज कमला देवी कमीशन किया गया। उत्तर पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में fast patrol vessel FPV ICG जहाज कमला देवी को 12 जनवरी को कमीशन किया गया।